Hello everyone and welcome to Science and Fun 9, 10th, 11th YouTube channel. मैं रीमा घई इस चैनल पे आप सबको एसएसटी पढ़ाती हूँ। एंड लेकिन आज मैं आई हूँ एक बड़े अपडेट के साथ। I know बहुत सारे class 10th और 12th के बच्चों ने इस वीडियो को ऐसे ओपन किया होगा और ओपन करते हुए आप लोगों के हाथ जो होंगे वो कांप रहे होंगे, क्योंकि आ, मुझे मेरा टाइम याद आ जाता है class 10th में जब मैं थी, I was playing in a playground around चार पाँच नहीं चार पाँच तो नहीं छः सात बज रहे थे एंड एकदम से शोर मचता है कि रिजल्ट आ गया, रिजल्ट आ गया, रिजल्ट आ गया। और मतलब पहले तो मैं वहीं खड़ी हो गई, डर लगने लग गया। मम्मी मम्मी कहती मैं चलती हूँ चल। तब ना हमारे ऐसे फ़ोन्स नहीं होते थे और you know internet नहीं होता था इतनी ईजिली हमारे घर में अवेलेबल। तो साइबर कैफ़े गए थे हम, मुझे अभी भी याद है। मैं अपनी फ्रेंड के साथ, वो सीनियर थी, मैं उसके साथ ना साइबर कैफ़े गई थी और मैं वहाँ पे रिजल्ट चेक करने गई। एंड you know मैं डर रही थी यार ये मेरा रिजल्ट ना देख ले। मैंने मम्मी को बोल दिया आप मेरे साथ नहीं जाओगे भैया, पता नहीं कैसा रिजल्ट आता है। मैं तो बहुत डरी हुई थी, बहुत डरी हुई थी। तो वो मेरे साथ गई, मैंने उसको कहा तू बाहर खड़ी हो जा, तू मेरे साथ नहीं चलेगी। होता है ना एक बच्चों को इनसिक्योरिटी होती है कि नहीं यार मेरे मार्क्स कम आए तो मेरी बेइज्जती हो जाएगी। तो ऐसा ही कुछ चल रहा था। uh, मैं साइबर कैफे में गई, मैंने रिजल्ट चेक किया, मतलब और सबसे बड़ी बात मैं ये बताऊंगी रिजल्ट क्या आया वो तो 9.2 सीजीपीए थी उस टाइम पे, सीजीपीए चलती थी। uh, यानी कि uh, पहले सीजीपीए मिलती थी सब। uh, बहुत लंबा प्रोसेस है यार, पहले ना दो टर्म में एग्जाम्स होते थे मेरे टाइम पे। लेकिन मेरा कहने का मतलब ये है कि CBSE is very uncertain, very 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 uncertain. You will not believe कि हमारे को फर्स्ट मई से डराना शुरू कर दिया था कि अब एग्जाम, अब रिजल्ट है, अब रिजल्ट है। मैं रात को हे भगवान हे भगवान हनुमान चालीसा पढ़ रही हूँ, शिव जी का जाप कर रही हूँ, पता नहीं क्या क्या कर रही हूँ, और मैं बहुत डरती थी। एंड uh, लेकिन जब वो मेरा रिजल्ट आया, वो आया था सिक्सटीन्थ ऑफ मई को, यस सोलह मई। तो पंद्रह दिन मेरे ऐसे you know रोटी निगलना, रोटी डाइजेस्ट करना बहुत मुश्किल हो गया था। तो I can understand आप लोगों के साथ भी रोज मजाक चल रहा है इस टाइम पे। पहले एक डेट अनाउंस हुई फिफ्थ ऑफ मई कि फिफ्थ मई को रिजल्ट आ रहा है। बच्चे मतलब बेचारे मैसेज कर रहे हैं इंस्टाग्राम पे, डीएम भर गए हैं हमारे कि मैम कब रिजल्ट आएगा, मैम बहुत डर लग रहा है, मैम ये है, मैम वो है। एंड फिर सेवेंथ मई हो गई वो डेट और बच्चों की जान और you know यहाँ तक आ गई, क्या कहते हैं पता नहीं उसको, लेकिन बहुत डरने लग गए थे बच्चे। एंड अब अब आज दस मई है और एक्सपेक्टेड था, एक्सपेक्टेड है कि आज रिजल्ट आएगा, लेकिन मुझे लग रहा है कि आज भी रिजल्ट आने के चांसेस थोड़े से कम है। तो मैं आपको बता दूं कि अभी अभी लाइक सुबह ही ऑफिशियल जब मैंने गूगल सर्च किया, क्योंकि यार जैसे आप लोग एक्साइटेड हो या आप लोग नर्वस हो अपने रिजल्ट को लेके, वैसे ही हम सारे साइंस एंड फन के टीचर्स भी हैं। हम लोग भी रेगुलर बेसिस पे सीबीएसई की वेबसाइट चेक कर रहे हैं। अभी तक इस चैनल पे एक भी फेक वीडियो हमने नहीं डाली है जहाँ पे वो रिजल्ट आ गया और ये हो गया और ये हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं डाला है, क्योंकि मुझे पता है कि बच्चे बहुत बहुत डर जाते हैं इन सब चीज़ों से, बहुत डर जाते हैं, क्योंकि आ, मैंने ये चीज़ फेस की है। लेकिन अब मुझे लग रहा है, अब मेरी गट फीलिंग ये कह रही है, टीचिंग की गट फीलिंग, टीचर की गट फीलिंग ये कह रही है कि भैया इस वीक में टेन टू फिफ्टींथ मई के बीच में डेफिनेटली रिजल्ट आउट होने वाला है टेंथ और ट्वेल्थ दोनों का। यस, टेंथ मई टू फिफ्टींथ में, लाइक हो सकता है आज शाम को भी आ जाए, क्योंकि यार मैं ये बता रही हूँ कि सीबीएसई बिल्कुल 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 अनसर्टेन है। मेरा ट्वेल्थ का रिजल्ट मॉर्निंग में आया था, अर्ली मॉर्निंग। मेरा टेंथ का रिजल्ट शाम को छः सात बजे आया था। कोई पता नहीं रात को नौ बजे आ जाए, दस बजे आ जाए, कभी भी आ सकता है result. CBSE is like unpredictable, predict कर ही नहीं सकते हो आप उनको। तो वो कभी भी कुछ भी न्यूज़ फेंक देते हैं अपनी साइट पे, अपनी वेबसाइट पे, और वो हंगामा मचा देती है। तो बस ये आ, यहाँ पे पहली बात तो जब रिजल्ट आएगा तो आपको हमारी टीम में से कोई ना कोई मिल जाएगा जो यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट खोल के खड़ा होगा, रिजल्ट्स पे जाएंगे और आप लोगों के लाइव रिजल्ट्स देखेंगे कुछ बच्चों के, एंड बहुत मज़ा आने वाला है उस टाइम पे भी। लेकिन I will suggest पहले तो दो चार बातें और फिर मैं आपको दिखाऊंगी वो न्यूज़। वो ये बातें हैं कि बेटा पहली बात तो डर के कुछ नहीं होगा। आप लोग बहुत डर रहे हो कि हमारा रिजल्ट आएगा तो क्या करेंगे, बहुत डिप्रेशन में चले गए हो, खाना पीना नहीं खा रहे हो। देखो यार, जो आपने किया है उस पन्नों पे, वही रिजल्ट आपके सामने आने वाला है, और जैसा भी आएगा ना उसको एक्सेप्ट करना। मैं आपको सिंपल सी एक बात बोलूंगी, बहुत सारे ऐसे लोगों की मैंने तरक्कियां देखी हैं जो अकेडमिक्स में बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे, बहुत सारे लोगों की। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो अकेडमिक्स में मतलब फोड़ रहे थे, फुल ऑन फुल ला रहे थे, लेकिन वो लाइफ में कुछ भी नहीं अचीव कर पाए। I am not saying कि वो लोग नहीं अचीव करेंगे या वो लोग अचीव करेंगे, I am saying कि आपका टैलेंट किस चीज़ में है सिर्फ वो पहचानो और उस चीज़ में जी जान लगा दो, बस कुछ नहीं। आजकल तो यार पहले तो था doctor, engineer, teacher, air hostess, ये चार पांच जॉब्स हम सुनते थे, लेकिन अब तो कितना कुछ है। इस सोशल मीडिया ने ही कितनी जॉब्स निकाल दी यार। एडिटिंग की जॉब है, कंटेंट क्रिएटर की जॉब है, कंटेंट बनाने वाले की, एडिटिंग वाले की, मतलब सिर्फ कैप्शंस लिखने वाले की बहुत जॉब्स हैं। तो आपको किसी भी चीज़ में अगर इंटरेस्ट है, आर्टिस्ट है, एक्टिंग है, किसी भी चीज़ में अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप वो परस्यू कर सकते हो विद योर एकेडमिक्स, क्योंकि यार बारहवीं पास तो करोगे ना, थोड़ा सा you know पढ़ाई लिखाई भी आनी चाहिए। I am not saying be good at पढ़ाई, मतलब बी बेस्ट एट पढ़ाई लिखाई, लेकिन थोड़ी बहुत मेहनत तो करनी चाहिए, तो बिल्कुल भी डरना नहीं है। ऑल्सो आप लोगों के टेंथ में पाँच प्लस वन सब्जेक्ट था, maths, science, English, SST, Hindi and then किसी के पास संस्कृत भी थी आई गेस, एंड आईटी भी थी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। कई स्कूल में फ्रेंच या जर्मन भाषा भी थी। तो बेटा जी आपको सभी में पास होना अनिवार्य है। और सीबीएसई क्या करती है बोर्ड्स में, ये मैं ट्वेल्थ ट्वेल्थ वालों के लिए भी बात कर रही हूँ, टेंथ वालों के लिए भी बात कर रही हूँ। सीबीएसई बोर्ड्स में क्या करती है, दो तीन नंबर की ग्रेस भी दे देती है अगर आप you know अच्छे से लाइक आपके थर्टी थ्री अगर मार्क्स फॉर एग्जाम्पल हंड्रेड में से पासिंग है और आपके थर्टी वन बन रहे हैं, थर्टी टू बन रहे हैं, तो वो आपको एक आध नंबर दो नंबर ग्रेस में दे देते हैं। बस आप डरो मत, कुछ नहीं होगा, अच्छा रिजल्ट आएगा। और मैं फिर एक बात बोलूंगी, कभी भी रिजल्ट के बेसिस पे स्ट्रीम मत लेना। यस I know आपके स्कूल वाले ऐसा करते होंगे, लेकिन आपके इंटरेस्ट के हिसाब से ही लेना। For example if you have scored sixty five percent, लेकिन आपको साइंस लेनी है, आपका इंटरेस्ट है भाई उसमें, मेरे को साइंस लेनी है, स्कूल चेंज कर लो, कोई भी स्कूल दे देगा साइंस, कुछ नहीं होता, कर लो चेंज। माँ बाप बोल रहे नहीं तू नहीं कर पाएगा, तेरे मार्क्स ही नहीं आए, उनको बोलो मैं कर लूंगा। Be rigid at your decision. आप बिल्कुल एकदम रिजिड रहो कि नहीं यार मुझे करनी है तो करनी है, साइंस लेनी है तो लेनी है। और फॉर एग्जाम्पल आपके 95% आए हैं और आप सिर्फ ये देख के साइंस ले रहे हो कि मेरे तो इतने अच्छे मार्क्स आए मैं साइंस कर लूंगा। इंटरेस्ट देखो आपको करना क्या है, इंटरेस्ट देखो, अभी भी समय नहीं बीता है, एक महीना बीत गया, आपने साइंस पढ़ ली, आपके बस की नहीं हो रही है, तो कुछ नहीं होता यार, आप अपना डिसीजन चेंज कर लो, कौन सी बड़ी बात है, डिसीजन चेंज कर लो, लेकिन अपनी स्ट्रीम सिलेक्शन मार्क्स के बेसिस पे नहीं बल्कि इंटरेस्ट के बेसिस पे करना, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन कहता है। I scored 9.2 CGPA, मेरे को साइंस एक बार को लेनी थी, लोगों ने बहुत डरा दिया था, तो I took commerce with maths, बस मैंने कॉमर्स विद मैथ्स ले ली। Yes I am teaching SST. मैं वही कह रही हूँ, आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से चलिए, इंटरेस्ट के हिसाब से आगे बढ़िए। आपका इंटरेस्ट होगा, आप ट्वेल्थ के बाद किसी और फील्ड में भी जा सकते हो, लेकिन कभी भी माँ बाप के प्रेशर, सोसाइटी के प्रेशर कि नहीं यार मैं आर्ट्स लूंगा तो वो क्या कहेगा, नहीं यार मैं आर्ट्स लूंगा तो वो क्या कहेगी, बोलने दो, वो करो जो आपको करना है। तो सीबीएसई ने अपनी साइट पे ऐसे कोई बयान नहीं दिया है, लेकिन सीबीएसई में इनरोल्ड बहुत सारे लोगों ने कुछ बातें बोली हैं जो लेटेस्ट मैंने अभी-अभी देखी थी, वो ये है कि सीबीएसई बोर्ड एग्जाम्स जो फरवरी फिफ्टींथ को शुरू हुए थे, वहीं टेंथ के 21 मार्च को खत्म हो गए थे, लेकिन ट्वेल्थ के फिफ्थ ऑफ अप्रैल तक गए थे। तो एज पर सीबीएसई 21 लाख स्टूडेंट ने टेंथ के एग्जाम्स को you know अटेम्प्ट किया है एंड अराउंड 16 लाख स्टूडेंट्स ने ट्वेल्थ के एग्जाम्स को अटेम्प्ट किया है।
और देखा जा रहा है कि भैया जो चेकिंग है वो ऑलमोस्ट हो गई है। टेंथ के आंसर सिक्सटीन अप्रैल तक कह रहे हैं कि चेक हो चुके थे। वहीं ट्वेल्थ के लास्ट वीक ऑफ अप्रैल तक सारी की सारी शीट जो थी वो चेक हो गई थी। और अब ये कहा जा रहा है कि रिजल्ट प्रिपेयर भी हो चुका है, बस सीबीएसई की डिक्लेयर करने की देरी है। तो कभी भी बॉम्ब फट सकता है आपके सर पे, आपके दिमाग पे, कभी भी, कभी भी। मुझे पता है मतलब ट्रैफिक जैम होने वाला है। इसी वेबसाइट पे या C B S E dot nic dot result dot in पे आप जाके अपने रिजल्ट्स को चेक कर पाएंगे। कुछ नहीं करना आपको, अपना, अपना एडमिट कार्ड लेके बैठना है, आपको रिजल्ट, अपना रोल नंबर डालना है और आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हो। आप वहाँ पे क्लास ट्वेल्थ वालों की बात करूँ तो आप लोगों को कॉलेज के लिए बेस्ट फोर देखने होते हैं। You are having I think five subjects, तो उसमें जिस, जिसमें भी आपके बेस्ट फोर हैं, टॉप फोर हैं, उनकी आप परसेंटेज निकाल के you can tell your percentages to you know anyone. और इंग्लिश उसमें लैंग्वेज होना बहुत अनिवार्य है। लैंग्वेज को you can not skip, language skip नहीं कर सकते हैं। If you are having Hindi in arts, if you are having English in arts, तो आप लैंग्वेज स्किप नहीं कर सकते हैं। बाकी आप बेस्ट फोर की परसेंटेज निकाल के आप चौड़ दिखा सकते हैं कि भैया मेरे इतने परसेंटेज आए हैं। लीस्ट वाले को आप you know side में रख सकते हैं। class 10th वालों के लिए ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि आपको किसी कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना है। ट्वेल्थ वालों के लिए भी अब तो सी यू ई टी एग्जाम है यार, ये भी बहुत अच्छी बात है। जो एकेडमिक्स में इतना अच्छा नहीं है वो, वो और किसी तरीके से प्रेपरेशन करके अब ट्वेल्थ के बाद कुछ कर सकता है। एंड class 10th वालों के लिए बस ये जो टेंथ के मार्क्स होते हैं ये एज अ एज प्रूफ काम करती है रिजल्ट की शीट, और या फिर आपकी स्ट्रीम सिलेक्शन में हेल्प करती है। मैं फिर बोलूँगी ये स्ट्रीम सिलेक्शन को आप बिल्कुल भी प्रेशर में मत लीजिएगा, बहुत ही सोच समझ के अपने अकेले कमरे में बैठ के अपने आप की आंखें बंद करके सोचना कि किस सब्जेक्ट्स में आप उखाड़ सकते हो कुछ, और उसी बेसिस पे आप अपनी स्ट्रीम चूज करिएगा। तो बिल्कुल भी घबराना नहीं है। हम सारे के सारे लोग, मैं, Ashu sir, Ushank sir, Diksha ma'am, Sonam ma'am, Deepika ma'am, Suman ma'am, Vipul sir, मतलब हम बहुत सारे लोग, सभी के सभी लोग, सभी के सभी टीचर्स आप सबके साथ हैं। आपको किसी भी आफ्टर रिजल्ट, आपको किसी भी चीज़ की मोटिवेशन, किसी भी चीज़ की मेंटल सपोर्ट की ज़रूरत हो, हम लोग आपके साथ हैं। हम इंस्टाग्राम पे अवेलेबल हैं, हम टेलीग्राम पे अवेलेबल हैं, आप हमसे बात कर सकते हो। और बहुत सारे तो इलेवेंथ के बच्चे जो अब जिनका टेंथ का रिजल्ट आने वाला है, बहुत सारे बच्चे हम मेरे जिगर के झल्ले हैं, आशु सर की आर्मी है, बहुत सारे लोग उशांक सर, मतलब बहुत सारे लोग हमारे टीचर्स से पढ़े हैं। तो आप लोगों को तो पता ही है कि हम लोग कितने कनेक्टेड रहे हैं टेंथ वालों के साथ। मैं ट्वेल्थ को पर्सनली नहीं पढ़ाती थी तो टेंथ वालों की बात कर रही हूँ। टेंथ वालों के साथ मैं कितनी कनेक्टेड रही हूँ ये आप सब जानते हैं। तो बस इसी प्लेटफॉर्म पे मिलेंगे और रिजल्ट कैलकुलेट करेंगे जिस दिन भी रिजल्ट आएगा। लेकिन मोस्ट एक्सपेक्टेडली, मोस्ट एक्सपेक्टेडली जो रिजल्ट है वो आने वाला है आपका दस तारीख से पंद्रह तारीख के बीच में, टेंथ टू फिफ्टींथ मई के बीच में।
Fingers are crossed. All the very best to all the tenthies and twelvethies. Result से पहले माँ के पैर ज़रूर छूना, पापा के पैर ज़रूर छूना, आशीर्वाद लेना एंड बस आंखें बंद करके क्लिक कर देना, बहुत अच्छे मार्क्स आप लोगों के आएंगे। तो I wish you all the very best. Don't panic, don't be stressful, chill मारो, चिल करो, आ जाएगा रिजल्ट, देख लेना और उसके बाद भी चिल करना। सो, मिलती हूँ आपसे रिजल्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।